Assignment chapter eight solve all the questions. Total number of questions five हैं। क्वेश्चन वन है राइट एज DECIMALS. तो क्वेश्चन वन हमने सॉल्व किया है, ठीक है। तो इस टाइप क्वेश्चन हमने सॉल्व किए हैं, कर सकते हैं आप लोग। क्वेश्चन टू है write the following decimals in the place value chart. तो प्लेस वैल्यू चार्ट आपको मैंने एक्सप्लेन किया था, क्या होता है प्लेस वैल्यू चार्ट में, आपको हम समझाते हैं। तो क्वेश्चंस इसमें आपको सॉल्व करना होते हैं प्लेस वैल्यू चार्ट पर, ठीक है। तो कैसे सॉल्व करते हैं इसमें, क्या करते हैं, जैसे two point six five three, twelve point six five three ऐसे है। तो सबसे पहले तो पॉइंट यहाँ लगाएँ, यहाँ कितने लगते हैं, वन आता है, फिर टेन आता है, हंड्रेड आता है, और यहाँ टेंस और यहाँ हंड्रेड्स, हंड्रेड्स आता है, फिर थाउजेंड्स आता है। तो इसमें क्या करना है, पॉइंट है, जैसे यहाँ पॉइंट होता है तो पॉइंट यहाँ लाएंगे, पॉइंट की जो पॉइंट, फिर टू यहाँ और वन यहाँ, इस तरह से सिक्स फाइव थ्री इस तरह से करना होता है, ठीक है। क्वेश्चन सिंपल है। क्वेश्चन नंबर थ्री में आपको चेंज करना है कि सेवनटीन पैसे में कितने रुपए होते हैं, फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स सेंटीमीटर में कितने होते हैं मीटर, सही, two thousand nine hundred five gram में कितने किलोग्राम होते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है कि find the sum in the following, तो आपको सम फाइंड करना है। क्वेश्चन फाइव में आपको सब्ट्रैक्शन करना है। तो क्वेश्चन सिंपल है। तो आज इस वीडियो में हमने CHAPTER 8 का कंप्लीट असाइनमेंट सॉल्व बताया कि किस, कैसे सॉल्व करना है। आपको सॉल्व करना है, लेकिन हमने क्वेश्चंस दिए हैं, तो इस तरह से आपको सॉल्व करना है, ठीक है। और इसको सबमिट करना है ट्वेंटी अक्टूबर कितने बजे तक, टेन ए एम तक, ठीक है। तो आज का दिन पूरा मिलेगा आपको इसके लिए, और कल सुबह तक ये आपको सबको सबमिट करना है। एजुट्रेंड्स ऐप पर ही सबमिट करना है, क्लियर। और इसके साथ ही हमारा CHAPTER 8 कंप्लीट होता है। कल से CHAPTER 9 स्टार्ट करेंगे हम, कल से हम लोग CHAPTER 9 स्टार्ट करेंगे, ठीक। तो CHAPTER 9 के बारे में थोड़ा बहुत आप लोग पढ़ के आएंगे बेसिक, ठीक। तो आज की वीडियो यहाँ तक, थैंक यू, बाय।